तो मेरे पेरे साथियों नमस्कार ध्यान दीजेगा सभी लोग जितने भी हमारे छोटे भाई व्याने न सभी लोग ध्यान देंगे मैं यहाँ पर देंगे मोडली पर में आपको बहुत लंबी वीडियो होती है तो वहाँ पर सारी चीज़ों को बताना संभव नहीं हो पाता ह यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको धियान दीजेगा जो important questions है ना मैं उनको यहाँ पर solution करवाने वाला हूँ तो सभी लोग क्या करेंगे वीडियो को ज़्यादा ज़्यार करेंगे like, comment, subscribe ज़रूर करेंगे साथ ही साथ आप सभी लोग भेल आइकन को ज़रूर दब बह STAR पाली सिग ना चलिए मेरे दोस्तों और आपको हम बेतरीन तरीके से बताने का प्रयास करते हैं ताकि आपको एक तदम बहतरीन तरीके से समझ में आ जाए ठीक है ना यहाँ पर देखिए यहाँ पर अगर यक Rick under 1 प्लस Y plus Y under 1 प्लस Y ।ो आपको क्या सिद्ध करना है ड ध्यान दीजेगा, सभी लोग और अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करिएगा, और यहां पर आपको करने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना, यहां पर जो बच्चे कर पा रहे हैं, वो जरूर करते रहेंगे, और जो नहीं कर पा रहे हैं, वो हमारे साथ चलेंगे, ठीक है इसको हम solve करेंगे ठ्यांदीजेगाम इसको हम क्या करेंगे solve करेंगे ठीक है ना तो चलिए solve करते हैं अच्छी तरीके समझने का प्रयास करते हैं आपको दिया क्या है पहले आप लिखिए यदी क्या दे रखा है यदी X under root 1 plus Y plus Y under root 1 plus X आपको यह दे रखा है तो बराबर हैं पर 0 रखा है हमएिए फ्रूप करना है ठीक हमें यह हैं सिद्ध करना है तो हम यहां पर इसको dets örenくै यक्स क्या लिख सकते हैं मैं प्लस वाई ठीक बराबर यहां पर इसको उधर ले जाएंगे क्या लिख सकते हैं माइनस वाई अंडरूर वन प्लस यक्स इतना लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं आप सभी लोग बताएंगे इतना लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं अब देखिए हम क्या करेंगे इसका इसका हम करेंगे दोनों पक्षों का क्या करत यहां पर संभव हो पाएगा नहीं हो पाएगा ठीक है ना चलिए आगे ध्यान दीजेगा यहां पर अब हम आगे इसका क्या करेंगे मेरे प्यारे दोस्त ध्यान दीजेगा मेरे प्यारे साथ ही यहां हम करेंगे दोनों पक्छों का वर्ग करने पर क्या करने पर वर्ग करने पर ठीक है ना इसका हम वर्ग कर देंगे ध्यान दीजेगा जब इसका वर्ग करेंगे तो यक्स समझ में आ रहा है आगे क्या लिखेंगे माइनस वाई अंडर रूड वन प्लस यक्स का होल स्कॉयर इस तरह हो जाएगा ठीक है न इतनी बात आपको आ रही है न अब देखे जब इसका हम होल और करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा यक्स स्कॉयर हो जाएगा और यह अब हम क्या करेंगे इसको इधर ले आएंगे ध्यान दीजेगा इसको ध्यान दीजेगा अब यहां पर क्या करने वाले हम हम क्या करेंगे इस यक्स स्कॉयर को अंदर मल्टिप्लाई करेंगे तो यक्स स्कॉयर हो जाएगा प्लस यक्स स्कॉयर वाई हो जाएगा बराबर यहां हो जाएगा y square और यहां प्लस हो जाएगा y square X हो जाएगा, ठीक, यह आप समझ रहे न, इतना आपको समझ में ना रहा होगा, चलिए. अब आगे देख़िए, आगे हम क्या करने वाले हैं? आगे देखे हम क्या करेंगे? इस y square को इधर ले आएंगे इस x square y को उधर ले जाएंगे तो x square minus y square बराबर क्या हो जाएगा y square x minus x square y समझ में है ना हम इस y square को इधर ले आए और इस x square y को हम उधर ले गए ठीक है यानि दहिने तरब ले गए ठीक अब देखिए यह आपका फार्मूला बन रहा होगा किसका x plus y और x minus y ठीक है आप फार्मूला जानते हो चोगी हमें ग्यात है a square minus b square बराबर क्या होता है a plus b a minus b समझ में आया या आप जानते होंगे सभी लोग फार्मूला ठीक है ना अब देखिए बराबर क्या हो जाएगा इन दोनों में कामन क्या है अगर देखा जाए तो y x इसमें भी है x y इसमें भी है दोनों हम कामन ले लेंगे x y जब इसमें x y कामन लेंगे तो यहाँ पर देखिए कि x गायब हो जाएगा यहाँ पर y बचेगा y आजाएगा ठीक है ना y आजाएगा और यहां पर क्या बचेगा एक y गया हो जाएगा यक्स बचेगा तो y minus x आपका आजाएगा ठीक इस तरीके समझ में आरा आना अब देखे यक्स प्लस y और into x minus y ठीक है न बराबर क्या हो जाएगा धिहां दीजेगा बराबर यहां पर देखे हम minus को कामल लेंगे तो minus x y हो ज जाएगा और यह जो प्लस प्लस वाई है यह माइनस वाइं बदल जाएगा तो अब देखी x minus y क्या हो जाएगा ठीक बचेगा यक्स प्लस y बराबर क्या बचेगा बचेगा minus y ठीक है न अब इसको किस तरीके से लिख सकते हैं इसको जब इसको हम इदर ले आएंगे तो ध और अब देखे इन दोरों में इसको माइनस इसको उधर ले जाएंगे तो य प्लस यक्स वाई बराबर माइनस यक्स इधर जाएगा ठीक ये प्लस यक्स को उधर ले जाए हम अब यहां देखे वाई काम ले लेंगे तो यहां पर क्या बचेगा वन प्लस यहां पर क्या बच सकते हैं माइनस यक्स वाई अपान क्या लिख सकते हैं या आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर सिर्फ और सिर्फ यक्स ही होगा क्योंकि यह इधर है ठीक है ना तो क्या हो जाएगा यहां पर यक्स बटे वन प्लस यक्स क्या हो जाएगा यहां पर यक् अब हो जाएगा माइनस यक्स बटे वन प्लस यक्स ठीक यह आपका हो जाएगा अब देखिए इसका हम यक्स अब देखिए हमारे वाई एक तरफ हो गया यक्स एक तरफ हो गया ना हमारा मेर मक्सद क्या था वाई को एक तरफ करना यक्स को एक तरफ करना अब हम क्या करेंग यक्स के साप एक्ष क्या करेंगे यसक्त के साप एक्ष ओकलन करने पर क्या करने पर ओकलन करने पर डभ requirement करेंगे तो क्या हो जाएगा धियान दीजेगा ज्हब इसका करेंगे despite हरका न तो दिखेंगे लिखेंगे दिखेंगे हम ने तो उन साफव एंस यहां वकनलन छुट क्लेगे फीर प्लस लिखेंगे और इसमा दिखेंगर किसका DRS कर दोस्ति क्या बचेगे हमने क्या बचफ मरे दोस्तितGot एक नम छेoop और ध्यान दीजेगा हर को ऐसे हमने क्या किया हर को ऐसे रखा अब अन्स को ऐसे ही रखेंगे अन्स को ऐसे ही रखेंगे हर का आउकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा वन हो जाएगा कोश्ट को बटे क्या होता है हर का स्कॉयर क्या होता है हर का स्कॉयर तो यहां पर जब इसको से वचाएगा वन प्लस योट का हो जाएगा अंशर हो जाएगा यहीं हमें क्रूप करना था तो सब्छाता शू क्या पेहां Powers सकते हैं हमें इसी चीज को क्या करना था है प्रूप करना ओं ओंधे अजने कशाम आ सब्सक्राइब करते हैं तो ठ्यांती जाए कोई सन क्या करा रहा है सिद्ध कीजिगे की 210 इन्वर्स वन अपान-2 प्लस 10 इनुवर्स-1 अपान-7 बराबर क्या था होता है टैन इनस्ट थर्टी-1256-17 ठीक है यह आपको दे रखा है आपको फुरूप खरना है अगर इसको हम क् RHS माने ठीक है न तो हमें क्या फूरूप करना LHS राबर RHS ठीक है तो चलिए इसको हम अच्छी तरीके से solve करते हैं ताके आपकी बहतरी तरीके समाझ में आए हम क्या لेते हैं पहले इसको solv करेंगे तो solve करने से पहले हमदे LHS लेंगे क्या लेंगे LHS लेंगे तो देखे अगर यहां पर आप देख रहे हैं तो आप देखेंगे टू टैन इनवर्स वन अपान टू तो यहां पर इसको क्या लिख सकते हैं सब्सक्राइं अगर सभी को मालूम हो थो हम इसको क्या officials सकते हैं एंवर्स 112 प्ल प्लस10 ऑन अपार्ट्य मैं लिख सकते हैं जिरूर्स वन अपान सेव हैं इसको मली लेख लिए ना इस तरीके से सकते हैं इस तरीके से लिख सकते हैं अब देखिए हम क्या करेंगे अब हम क्या करेंगे इन दोनों में क्या लगाएंगे तो क्या होगा मेरे प्लस तो अपाान टू अपान करें अधी तैना क्रता आफ शेंगे मां या पिलास बी अपान वनन माइनस ए इन तो भी हान टू इन वन अपान टू है और यह आपका बचा ही है क्या है टन इन वर्स делать दने रहांगे चलते हैं नियान देजेगा आप देखिए अब यहां पर क्या हो जाएगा अब यहां पर हम क्या करेंगे एक्वाद फिर चीजiveness क्या करेंगे यहां पर टैंभर्स 3D या प्लस टैंभर्स तो यहां पर ध्यान दीजेगा अब देखिए इसको हम कैसे solve करेंगे यहां पर लिखेंगे 10 inverse क्या लिखेंगे 10 inverse 1 upon 4 minus 1 क्याने कि 3 बटे 4 ठीक है न और plus 10 inverse क्या हो जाएगा एक बटे 7 इतनी बात आपको समझ में आई कहां से कैसे आया सारी चूंकि यह फार्मूला हम लगाये थे उपर ही उपर क्या फार्मूला लगाये थे चूंकि हमें मालूम है 10 inverse A plus 10 inverse B बराबर क्या होता है 10 inverse A plus B upon 1 minus A into B यह फार्मूला जानते हैं इसको आप लिख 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 दिएगा ठीक क्या ही फार्मूला हम लगाये हुए है ठीक है न चलिए अब इसको हम solve करेंगे तो द्हान जीगा तैन इनवर्स क्या हो जाएगा यह उपर जाएगा तो चार बटे 3 प्लस एक बटे 7 बटे 1 माइनस 4 बटे 3 इंटू 1 बटे 7 ठीक है न यह आपका हो जाएगा अब देलिए इसको solve करते हैं धियान दीजिएगा 10 inverse क्या हो जाएगा 10 inverse अब देखे इसमें LCM कितना हम लेंगे LCM कितना लेंगे हम यहाँ पर LCM देखे 7 तरीक 11 मतलब ऐसी संख्या हम रखते हैं नीचे जो दूनों संख्याओं जो नीचे वाली दूनों संख्याओं उससे कड़ जाए देखे अगर हम 21 रखेंगे तो तीन और सतीन का पढ़ा साथ दर पढ़ेंगे तो एकीस आ जाएगा तीन सते इतना आपको समझ में आ गया होगा है चली है आगे चलते हैं अगे इसको आगे करेंगे तो 50 आपका चोग 28 और प्लस 3 एका 3 ठीक है ना नीचे क्या बचेगा 21 बचेगा बटे 21-4 21-4 कितना हो जागा 17 बटे 21 देखे इस 21 को कैंसिल कर देंगे बचेगा क्या मेरे पहरे दोस्त मेरे पहरे साथ ही 10 इन इन वर्स क्या बचेगा 28 और तीन किना 31 बटे नीचे क्या बचेगा 17 तो यहीं हमें क्या करना था फूरूप करना था यहीं आपका क्या हो जाएगा और एच एस हो जाएगा जो कि आपका अंसर हो जाएगा समझ में आया हमें फूरूप यहीं करना था तो अच्छी बत तर तो आप यहां पर इस तरीके से solve कर सकते हैं ठीक है न तो अच्छी तरीके समझ में आपको अच्छी तरीके समझ में आ गया होगा चलिए अगले question की बात करते हैं तो देखिए भी question बहुत बार पूछा गया प्रशन है और इसलिए मैं यहां पर प्रशनों को लाया हूं इसमे में कुछ बच्चे हमारे हों का नहीं मालूब होगा उसका ऐल मिस क्या होता है left होता है हेंड होता है side होता है तो बाएं तरफ की सीमा या बाएं तरफ की जो मान हैं वो लेने पर आरहे हैस आपको लेना है right hand side मतलब दाइए हाथ की तरफ बाली चीज को हम लेंगे अब अगर आपको देखना होगा तो यहां पर आपको दिया है क्या दिया है अगर हम LHS को लेंगे LHS को लेंगे हम तो क्या लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं 13 16 19 14 17 और 20 यानि 20 15 18 और 21 कितना हम ले सकते हैं ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं सभी लोग बताएंगे ले सकते हैं अब इसमें हम क्या करेंगे ध्यान दीजेगा मेरे पहरे साथी इसमें हम क्या करेंगे इसमें हम कर करने वाले हैं ध्यान समझेगा इसको क्या करने वाले हैं इसमें करने वाले हैं तेरह 14 ठीक और 15 इसको क्या करते हैं इसको कर दे 13 प्लस 3 लिख सकते हैं कि बीच वाले पत को हम क्या लिख सकते हैं 13 प्लस 3 क्या होता है 16 ही होता है इसके बराबर यह लिख सकते हैं इसी तरीके इसको हम लिख सकते हैं 14 प्लस 3 लिख सकते हैं कोई दिक्कत कोई दिक्कत वाली बात किसी को नहीं होनी चाहिए ठीक इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं 15 प्लस 3 ठीक समझ में आया आप इसी तरीके से 19 को हम क्या लिख सकते हैं 16 प्लस 3 लिख सकते हैं इसी तरीके से हम 20 को क्या लिख सकते हैं 17 प्लस 3 ठीक है न लिख सकते हैं इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं 15 को क्या लिख सकते हैं 18 प्लस में इतनी में किसी को दिक्कत किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब देखिए इसमें क्या कर सकते हैं मैं आपको थोड़ा बताने का प्रयास करूं और अच्छी तरीके समझाने का भी प्रयास करूं तो इसको हम क्या लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं ध्यान दीजेगा इसक साथ लिख जीजिए तीन तीन और इसको भी एक साथ लिख दीजिए ठीक न अब क्या बचा प्लस में क्या बचा प्लस में आपका क्या बचा मेरे प्यारे दोस्त क्या बचा बचा आपको 13 14 15 और यहां क्या बचेगा 13 14 15 यहां क्या बचेगा 16 17 18 समझ में आया समझ में आया कि नई समझ में आया अब आप लोग को एक प्रमे मालूम होगा प्रमे क्या मालूम होगा अगर सारी में दो इस्तंब क्या हो समान हो तो इनके सारी मान क्या होते है सून ने होते है अगर सारी में दो इस्तंब क्या हो समान हो तो उनके जो साड़ी का मान होता है, क्या होता है, सून नहीं होता है, वो भी कैसे आता है, मैं आपको बता दूँ, जैसे आप सॉल्व करेंगे, इस 13 को लेका साड़ी को सॉल्व करेंगे, तो 3-3 0 हो जाएगा, 3-3 0 हो जाएगा, अगर इसको भी लेंगे, तो क्या हो जाएग प्रश्न है तो आपको अची तरीके समस्ण में अगले कोई सन की बात करते हैं अगला प्रस्न लेकिन लेकिन ये प्रशन बहुत बार आप से पूछा गया है बहुत बार एक बार नहीं बहुत बार पूछा गया है इसको आप बेरी इंपोर्टेंट की कटेगरी में रखिये गा ठीक है ना चलिए ध्यान दिजेगा सदीस विक्टर ए बरावर 2i का प्लस 3 जेक प्लस 2 के कप का सदीस विक्टर भी बरावर आई कैप प्लस टू जे कैप प्लस के कैप पर प्रक्षेप आपको निकालना है तो चलिए ध्यान दीजेगा इसको हम कैसे solve करना है जो बच्चे solve करना जानते हैं वो बिल्कुल solve करते रहिए और यहाँ पर जो बच्चे नहीं जानते हैं ध्यान से अपनी कॉफी में एक-एक step को लिखते चलेंगे ठीक है ना तो चलिए ध्यान दीजेगा यहाँ पर इसको हम solve करेंगे क्या करेंगे solve करेंगे तो ध्यान दीजेगा यहाँ पर जब solve करेंगे vector a बराबर क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं यहाँ पर क्या निकालना है हमें प्रक्षेप अगर निकालना है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सदीस सदीस vector b पर क्या निकालना हमें प्रक्षेप अगर निकालेंगे मेरे प्यारे दोस्त मेरे प्यारे साथी जब प्रक्षेप हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा one upon mod of b टीक है ना into क्या हो जाएगा vector a dot vector b टीक है ना तो a.b निकालेंगे और इसकी तरीखे से हाँ पर क्या निकालेंगे अपन, mod of b निकालेंगे तो ध्यां दिजेगा ओन पन लिख सकते हैं अगर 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 आपको बता दूँ आई डॉट आई बराबर क्या होता है अगर अगर आई डॉट जे हो जाए तो हाँ पर जीरो हो जाएगा ओवाला पूरा पत तो यहाँपर तो क्या-क्याई पद बचेगा आई के साथ आई बाला पत बचेगा और के के साथ के बाला पत बचेगा तो यहांपर जब शुल्ब करेंगे तो 2x1 2 into 1, plus 3 into 2, 3 into 2, plus 2 into 1, ठीक है न, यह पदा आप कब बच गया, अच्छी तरीके समझ मैं है न, अब देखिए, अब देखिए, हम solve करेंगे, 1 upon under root, 1 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा, 1, 2 into 1, 2, plus 3 into 2, 6, plus 2 into 1, 2, ठीक, समझ मैं है न, इतनी बात, अब देखिए, ध्यान दीजेगा, यहाँ पर, 1 upon क्या हो जाएगा, under root, 4 plus 1, 5, और 1, 6, कितना हो जाएगा, 6 आपका हो जाएगा, ठीक, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, 6, 8, 2, 10 आपका बचेगा, बराबर क्या हो जाएगा, मेरे पेहरे साथ ही, 1 upon under root, 6, को हम क्या लिख सकते हैं, under root, 6 है, यहाँ दस यहाँ अपर लिखेंगे, under root, 6, ठीक, यही आपका क्या हो जाएगा, इसको और थोड़ा हम तोड़ने का प्रयास करें, अगर इसको हम और थोड़ा तोड़ने का परयास करें तो आप क्या तोड़ सकते है इस अंडरूड थ्री आपका लिख सकते हैं कोई दिकत कोई दिकत वाली बात नहीं पर नहीं होनी चाहिए त Sicher आपका क्या हो जाएगा जाएगा वी ठींड हो जाएगा घ्रीम विडियोशन हो अने अने जेगा ठीक है न इस दावले फार्मूलिय को लगा देंगे तो हाँ प्रक्षेप निकल जाएगा ठीक है आगे जलते हैं आगे आपको बताएंगे तहां बहतरीन तरीके से और नेक्ट वीडियो में आपको और इंपॉर्टन बहले कोईशन ले आएंगे तर फिर मिलता है नेक जेपार।